जय श्रीमन नारायण। आपके अपने YouTube channel Acharya pt ajay sharma में बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज आप सुनेंगे Vishnu Puran के प्रथम अंश में सोलहवें अध्याय की कथा। अगर आपने पिछले अध्याय की कथा श्रवण नहीं की है तो कृपा करके अवश्य श्रवण करें। हमारे YouTube channel पर Vishnu Puran के नाम से प्लेलिस्ट तैयार हो चुकी है, उस पर आपको सभी अध्यायों की कथा प्राप्त हो जाएगी। ये Vishnu Puran की कथा आपके जीवन में काफ़ी बदलाव लाएगी। लक्ष्मी नारायण की कृपा आपके जीवन में हमेशा बनी रहेगी। हमारे YouTube channel पर रोज एक अध्याय की कथा श्रवण कराई जाती है, तो आप प्रत्येक अध्याय की कथा श्रवण अवश्य करें और अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी यह लाभ प्राप्त हो सके। Vishnu Puran के प्रथम अंश में सोलहवें अध्याय की कथा में नरसिंह अवतार के विषयक प्रश्नों के बारे में वर्णन किया गया है। तो आइए कथा प्रारंभ करते हैं। बोलिए विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। श्री मैत्रेय बोले, आपने महात्माओं मनुपुत्रों के वंशों का वर्णन किया और यह भी बताया कि इस जगत के सनातन कारण भगवान विष्णु ही हैं। किंतु भगवान, आपने जो कहा कि दैत्य श्रेष्ठ प्रहलाद जी को तो ना तो अग्नि ने ही भस्म किया और ना उन्होंने शस्त्र अस्त्रों से आघात किए जाने पर ही अपने प्राण को छोड़ा तथा पाशबद्ध होकर के समुद्र के जल में पड़े रहने पर उनके हिलने डुलने हुए अंगों से आहत होकर पृथ्वी डगमगाने लगी और शरीर पर पत्थरों की बौछार करने पर भी वे नहीं मरे। इस कारण जिन महाबुद्धिमान का आपने बहुत ही महात्म वर्णन किया है, हे मुने, जिन अति तेजस्वी महात्मा के ऐसे चरित्र हैं, मैं उन परम विष्णु भक्त का अतुलित प्रभाव सुनना चाहता हूँ। हे मुनीश्वर, वे तो बड़े ही धर्मपरायण थे, फिर दैत्यों ने उन्हें क्यों अस्त्र शस्त्रों से पीड़ित किया और क्यों समुद्र के जल में डाला गया? उन्होंने किस लिए उन्हें पर्वतों से दबाया, किस कारण सांपों से डसवाया तथा शिखर से गिराया और क्यों अग्नि में डलवाया? उन महादैत्यों ने उन्हें दिग्गजों के दांतों से क्यों रुदवाया और क्यों सर्वपोषण वायु को उनके लिए नियुक्त किया? हे मुने, उन पर दैत्य गुरुओं ने किस लिए कृत्या का प्रयोग किया और शंबरासुर ने क्यों बनी हजारों माया का वार किया? इस महात्मा को मारने के लिए दैत्यराज के रसोइये ने जिसे वे महाबुद्धिमान पचा गए थे, ऐसा हलाहल विष क्यों दिया? हे महाभाग, महात्मा प्रहलाद का यह संपूर्ण चरित्र जो उनके महान महात्म्य का सूचक है, मैं सुनना चाहता हूँ। यदि दैत्यगण उन्हें नहीं मार सके, इनका मुझे कोई आश्चर्य नहीं है, क्योंकि जिसका मन अनन्य भाव से भगवान विष्णु में लगा हुआ है उसको भला कौन मार सकता है। आश्चर्य तो इसी का है कि जो नित्य धर्मपरायण और भगवत आराधना में तत्पर रहते थे, इनमें उनके ही कुल में उत्पन्न हुए दैत्यों ने ऐसा अति दुष्कृत द्वेष किया, क्योंकि ऐसे समदर्शी और धर्मभीरु पुरुषों में तो किसी का भी द्वेष होना अत्यंत कठिन है। उन महात्मा महाभाग मत्सरहीन विष्णु भक्त को दैत्यों ने किस कारणों से इतना कष्ट दिया, सो आप मुझे बतलाइए। महात्मा लोग तो ऐसे गुण संपन्न साधु पुरुषों के विपक्षी होने पर भी उन पर किसी प्रकार का प्रहार नहीं करते, फिर स्वपक्ष में होने पर तो क्या कहना ही क्या है। इसलिए हे मुनिश्रेष्ठ, यह संपूर्ण वृत्तांत विस्तार पूर्वक इसका वर्णन कीजिए। मैं उन दैत्यराज का संपूर्ण चरित्र सुनना चाहता हूँ। बोलिए भक्तवत्सल भगवान की जय, विष्णु नारायण भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, सभी देवी देवतान की जय। प्रिय श्रोताओं, मैं आशा करता हूँ आपको यह कथा बहुत अच्छी लगी होगी। तो कृपा करके इस कथा को लाइक, शेयर, कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय अवश्य लिख दें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हुए हैं या पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो कृपा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री राधे, जय श्रीमन्नारायण।